bhagalpur के पुलिस लाइन परिसर स्थित स्मार्ट सिटी का कंट्रोल एंड कमांड सेंटर के बिल्डिंग की दीवारों पर जहां महापुरुषों की तस्वीरें लगनी चाहिए, उस जगह पर स्मार्ट सिटी के सी जी एम संदीप कुमार की लगी तस्वीर काफी तेजी से वायरल हो रही थी। मानो अपने आप को सी जी एम भी महापुरुषों की श्रेणी में शामिल कर रहे हों। हालांकि इस पेंटिंग की वायरल होने की जानकारी जैसे ही सी जी एम को मिली, उन्होंने रातों रात पेंटर को लगाकर अपनी पेंटिंग की गई तस्वीर को वहां से हटवाया। मामले को लेकर जब सी जी एम से बात करने की कोशिश की गई तो उनके द्वारा कहा गया, अभी मीटिंग में हूं, बाद में बात करूंगा। तत्पश्चात कंट्रोल एंड कमांड सेंटर के पी आर ओ पंकज कुमार ने बताया कि हम लोगों के संज्ञान में नहीं था। हालांकि वायरल पेंटिंग को देकर उसे वहां से हटवा दिया गया है।
नहीं, ऐसी शिकायत तो प्राप्त हुई थी जिसकी जांच की गई। हम जब आए यहाँ पे तो जांच करने में देखा गया कि फ़ोटो तो है ही, जो बैकग्राउंड का फ़ोटो है वही फ़ोटो है, परंतु उस पर जो व्यक्ति थे, सी जी एम साहब जो थे, वो उनका वहाँ नहीं पाए। देखिए, इस संबंध में नहीं बता पाएंगे क्योंकि हमने पेंटर से बात नहीं किया है कि ऐसा क्या हुआ था वहाँ पे।
bhagalpur के इसाकचक थाना क्षेत्र स्थित पासी टोला के पास प्राइवेट नशा मुक्ति केंद्र में एक मरीज भर्ती था, जिसका इलाज चल रहा था, लेकिन उसकी तबीयत ज्यादा बिगड़ गई और उसे नशा मुक्ति केंद्र के लोगों के द्वारा बेहतर इलाज के लिए सदर अस्पताल ले जाया गया, जहां अस्पताल के दौरान उस व्यक्ति की मौत हो गई। मृतक की पहचान मधेपुरा जिला के गोलपारा के रहने वाले अमरेश कुमार के रूप में हुई है। वहीं इसकी सूचना मिलते ही मृतका की पत्नी खुशी कुमारी और उनके परिजन सदर अस्पताल पहुंचे और घंटों बवाल काटा। परिजनों का साफ तौर पर कहना है कि मेरे पति के साथ नशा मुक्ति केंद्र वालों ने पहले बेरहमी से मारपीट किया, तब जाकर उनकी तबीयत खराब हुई और उनकी मौत हुई है। मेरे पति की मौत का कारण नशा मुक्ति केंद्र वाले हैं। साथ उन्होंने कहा कि जब मैं सदर अस्पताल अपने पति को ढूंढने गई तो काफी ढूंढने के बाद वो मिले। इनके शरीर पर कई जगह चोट के दाग थे। साथ ही जब हम लोग वहां पहुंचे तो वहां से डॉक्टर और नर्स सभी नदारत हो चुके थे। अब मुझे इंसाफ चाहिए।
बहुत ज़्यादा उनका हालत खराब रहता था, बेहोश हो जाते थे।
हाँ। हाँ।
दो तीन बार तो वो होटल से उठा के लाए, कभी लखनपुर बगल बस्ती से उठा के लाए। जिस दिन हम यहाँ भर्ती करवाए ना, उस दिन भी उनके नाक से खून इतना ज़्यादा पिए हुए थे, फिर भी पोछ पाछ के किसी तरह खाना पीना खिला के हम इनको यहाँ पर।
हाँ।
वहाँ पे एक महिला बोली कि रात के रात दस बजे करीब आया था, ठीक ना ठीक ना। उसके बाद वहाँ मायागंज हॉस्पिटल रेफर किया गया।
बॉडी में क्या देखे आप?
बॉडी में सर हम चोट देखे हैं।
पिटाई का है?
हाँ।
क्या लगता है पीट पीटा है उनको?
हाँ हाँ सर, हाँ सर, पीटा, हाँ पीटा गया है सर, पीटा गया है सर।
पीट के मार दिया है क्या? नाम यहाँ लिखा हो।
वहाँ हम कुछ भी नहीं देखे, हमको जैसे ही फोन गया, पहले हम हॉस्पिटल पहुँचे, हॉस्पिटल पहुँचे तो वहाँ पे बोला यहाँ पे नहीं है। पहले हम पूरा खोजने लगे, बोला यहाँ नहीं है।
यहाँ आए हैं तो क्या यहाँ कोई डॉक्टर या कंपाउंडर कोई है?
नहीं सर, नहीं है।
सब भाग गया।
हाँ।
कि इसको नशा मुक्ति केंद्र भेज दिए, तो इसको फ़ोन किया कि भाभी कब भेजे उसको, तो उसका कुछ प्रूफ दिया है कि नहीं दिया है? बोला कि हाँ। बोले कहाँ भेजे हैं? कहते कि हम अभी जिसको भेजे हैं, आ, मैं जिसको जो इसको जन्म दिया उसको तो पते नहीं, बतेबे नहीं किए कहाँ भेजे, आपको कैसे बता देंगे। हम उठा दिए, हमको क्या मतलब दूसरे से।
फिर सुबह पता चला कि डेथ कर गया।
तो क्या लग रहा है कि
उसके बॉडी पे इतना मार है, मार का दाग है, निशान है हर जगह जगह, गला पे भी, यहाँ पे भी, सीना पे भी, पैर में भी। इससे लगता है कि इसको पीट पीट के मार दिया गया है।
पूरे देश सहित बिहार में तीन नए आपराधिक कानून आधी रात के बाद से लागू हो गए। ये कानून है भारतीय न्याय संहिता यानी बी एन एस दो हज़ार तेईस, भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता बी एन एस एस दो हज़ार तेईस और भारतीय साक्ष्य अधिनियम बी एस ए दो हज़ार तेईस। बिहार पुलिस मुख्यालय की ओर से इसके लिए राज्य में पच्चीस हजार पुलिस कर्मियों को नए कानून का प्रशिक्षण दिया गया है, जिसको लेकर आज bhagalpur और bhagalpur के आसपास के सभी थानों में कार्यक्रम का आयोजन किया गया और इस कानून के बारे में जानकारी दी गई। साथ ही साथ कार्यक्रम के दौरान bhagalpur के एस एस पी आनंद कुमार ने बताया कि ऐसे कानून को पारित करने से कई आपराधिक मामले पर लगाम लगाया जा सकता है और उस पर निष्पक्षता से कार्य किया जा सकता है, जिसको लेकर हम सभी पुलिस विभाग तत्पर हैं और इस नए कानून को अमल करते हैं। साथ ही सभी पुलिस वालों को संकल्प भी दिलाया गया कि ऐसे नए कानून का सख्ती से पालन कराया जाएगा।
आज मध्य रात्रि से जो तीन नए आपराधिक कानून हैं वो पूरे देश में लागू हुए हैं और इसी संदर्भ में पूरे बिहार के प्रत्येक थाने में पब्लिक के साथ पब्लिक पुलिस संवाद हो रहा है और नए जो आपराधिक कानून में जो परिवर्तन हुए हैं, जो पूर्व के कानून लागू थे उसमें जो परिवर्तन हुए हैं और ऐसे परिवर्तन जिसमें जो कि पीड़ित को केंद्र में रख कर किए गए हैं, तो उसके बारे में पब्लिक को, आम जनता को बताया गया, जिसमें कि जो ई एफ I R की बात है, जो आप कहीं से भी इलेक्ट्रॉनिक माध्यम से थाना को अपना आवेदन भेज के एफ I R करवा सकते हैं, या ज़ीरो एफ I R की बात है जहाँ पे घटनास्थल किसी और ज़िले में पड़ता है और आप किसी और ज़िले में हैं तो वहाँ से भी आप एफ I R कर सकते हैं। इसी के साथ ही साथ जो पारदर्शिता के विषय में नए नए परिवर्तन किए गए हैं कानून में, जिसमें कि सर्च और सीजर के दौरान जो वीडियोग्राफी का प्रावधान है, जब आप किसी का बयान ले रहे हैं तो उसमें उसकी वीडियोग्राफी का प्रावधान है, जब आप सीजर मेमो बना रहे हैं तो उसकी वीडियोग्राफी का प्रावधान है, तो उसके विषय में भी पब्लिक को बताया गया। इसके साथ ही साथ जो हमारी महिला पदाधिकारी हैं उनके द्वारा जो महिलाओं और बच्चों को केंद्र में रखकर जो परिवर्तन किए गए हैं, जिससे कि उनको न्याय सुलभ हो, त्वरित तरीके से उनको न्याय मिल सके, तो उसको बताया गया है। पब्लिक जो आम जन थे, प्रबुद्ध नागरिक जन थे, उनके द्वारा भी बहुत सारी अपनी बातें कही गई और कुछ बातों का निदान तो इस कानून में ही, नए कानून में ही निहित है। जैसे कि एक सज्जन के द्वारा बताया गया कि उनके खिलाफ गलत एफ I R दर्ज कर दी गई, उसमें जांच नहीं की गई, बिना जांच के ही एफ I R दर्ज की गई और फिर एफ I R के अनुसंधान के दौरान फिर उनको दोषमुक्त किया गया। तो उसमें भी नए कानून में प्रारंभिक जांच का प्रावधान किया गया है एक सौ तिहत्तर तीन में, जिस बी एन एस एस की, जिसमें कि कोई अगर ऐसे अपराध की सूचना देता है जिसमें सज़ा का प्रावधान तीन साल से सात साल के मध्य है, तो पुलिस को यह अधिकार है कि वो अपने डी एस पी रैंक के पदाधिकारी से पूर्वानुमति प्राप्त करके और उस मामले की प्रारंभिक जांच करे और उसमें देखे कि क्या अपराध वाकई में घटित हुआ है, और अगर घटित हुआ है तो उसकी परिणति एफ I R के रूप में होगी, और अगर घटित नहीं हुआ है तो फिर उसकी जांच रिपोर्ट बनेगी और उसकी स्टेशन डायरी एंट्री होगी और उसमें कोई अग्रता जो है कार्रवाई नहीं होगी। तो जो उन सज्जन की परेशानी है उसका भी निदान इस कानून में किया गया है इस प्रकार। और ये जो कार्यक्रम है ये प्रत्येक सेक्टर पदाधिकारी के द्वारा अगले एक माह तक पूरे सेक्टर में चलाया जाएगा और जितने भी स्कूल हैं, कॉलेज हैं, लॉ कॉलेज हैं, यूनिवर्सिटीज़ हैं, वहाँ भी इस तरीके के कार्यक्रम आयोजित किए जाएंगे, जिससे कि जो जनमानस है उसके अंदर ये नए आपराधिक कानून के।
अगर आप अपने बच्चों की हकलाहट, तुतलाहट या मूक बधिरता को लेकर चिंतित हैं या बढ़ती उम्र के साथ बहरेपन की समस्या से परेशान, तो चिंता छोड़िए, क्योंकि अब bhagalpur में आ गया है इन सब का समाधान। Nirala speech and hearing clinic. Audiology, speech therapy के साथ साथ विश्व स्तरीय best digital hearing aid with rechargeable and Bluetooth facility. तो आज ही सुनने की जांच कराएं तथा सुनने की मशीन लगवाएं। Nirala speech and hearing clinic. हमारा पता है बड़ी पोस्ट ऑफिस के सामने, मेट्रो मिर्ची रेस्टोरेंट तथा सेंट्रल बैंक वाले रोड में, Bhagalpur. Mobile seven zero five zero one nine double three four one. हमारी दो और भी शाखाएं हैं, पूर्णिया में Panchvati complex, Bihar talkies road, line बाजार, पूर्णिया, और अररिया में टाउन हॉल के सामने वाले मिर्जा गालिब रोड में ए बी मेडिकल के समीप।
नमस्कार, मैं डॉक्टर अजय कुमार सिंह, शिशु रोग विशेषज्ञ, बिहार झारखंड में अग्रणी मेरा स्नेह अस्पताल, जो सबसे पहले बिहार झारखंड में कृत्रिम श्वसन मशीन यहाँ आया, ब्लड गैस एनालाइजर आया और एक नायाब मशीन क्रिटिकूल जो देर से देर से रोए बच्चे में इलाज में बहुत सक्सेसफुल है और वह विकलांगता से बचाता है और बचने की संभावना बढ़ती है। वह मशीन जो देर से रोया बच्चा है उसमें तीन डिग्री कम टेम्परेचर पर रखा जाता है और तीन दिन के लिए रखा जाता है, लेकिन वो छः घंटे के अंदर उसको उसमें रखना पड़ता है। तो आप इसका लाभ उठाएं। और दूसरी बात, जो आयुष्मान योजना है उसके तहत पाँच लाख का चिकित्सा आप अपने नवजात के लिए, बच्चों के लिए आप यहाँ उपलब्ध है, उसको ले सकते हैं। ध्यान रहे कि पाँच साल के कम के उम्र में के बच्चों को आयुष्मान कार्ड की अलग से ज़रूरत नहीं है। यदि आपके माता पिता का नाम है तो वो उसमें लाभुक हो सकता है और आप इसका लाभ उठा सकते हैं। धन्यवाद।
bhagalpur में ट्रिपल I T के छात्र और अत्यधिक प्रतिभावान बन पाएंगे, इसके लिए ट्रिपल I T bhagalpur और जापान की कंपनी ह्यूमन एसोसिया के साथ एम ओ you sign किया गया है। इसको लेकर जब ट्रिपल I T के कुल सचिव डॉक्टर कुमार गौरव से बात की गई तो उन्होंने बताया कि इस एम ओ you sign से यहाँ के छात्र जापान की टेक्नोलॉजी को समझ पाएंगे। इसके साथ ही विदेशों में भी काम करने में किसी प्रकार की परेशानी नहीं होगी। उन्होंने बताया कि जापान की टेक्नोलॉजी सीखने के बाद उनके पैकेज में भी बढ़ोतरी होने की संभावना है। वहीं जापान की जिस कंपनी ने bhagalpur ट्रिपल I T के छात्रों की प्रतिभा को देखते हुए रुचि दिखाई है, उसके पांच सदस्यीय टीम bhagalpur पहुंचकर ट्रिपल I T के साथ एम ओ you sign किया है। वहीं ट्रिपल I T के द्वारा उन्हें bhagalpur पहुंचने पर अंगवस्त्र देकर सम्मानित किया गया।
ह्यूमन रिसोर्सिया के साथ एक जापानीज कंपनी है, उनके साथ हमारा एम ओ you sign किया गया है। पर्पस अभी है प्लेसमेंट अपॉर्चुनिटी स्टूडेंट्स को मिलेगा। जब लड़के प्लेस्ड हो जाएंगे तो they will also provide visa assistance और housing assistance, so so student doesn't don't get any problem when they go abroad. एक अच्छा प्लेसमेंट लड़कों को मिलेगा and they will get better opportunity to work in the industries. एक इंटरनेशनल इंस्टीट्यूशंस में, इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस में लड़कों को काम करने का अपॉर्चुनिटी यहीं से मिलेगा इंस्टीट्यूट से। तो ये एक अच्छी शुरुआत है and we are sure that our students will be able to fulfill the demand of the industry.
This is a M O U. It's not only for the M O U, it's in the future for your universities and our companies. And this is not only for one company, this is not only for one university. In the future, uh, it will be uh, your India and Japan, and your students come to Japan and make some innovations and change the world in the future. So this is the first step for the M O U.
Bhagalpur के पीरपैंती थाना क्षेत्र के हर्जुन नगर गांव के मिल्टन चौधरी के घर अपने चार पुत्रों के साथ भोज खाने गया अफजलपुर सनोखर का मंगन मंडल पुलिस को चेन्नई में मिला। मां कौशल्या देवी ने छब्बीस जून को हुजूर नगर के मिल्टन चौधरी सहित अन्य पर अपने पुत्र को मारपीट कर गायब कर देने का मामला दर्ज कराया था। वहीं थाना अध्यक्ष ने गायब मांगन मंडल को ढूंढने का काफी प्रयास किया। तकनीकी अनुसंधान से पुलिस को ज्ञात हुआ कि मांगन मंडल ट्रेन से चेन्नई जा रहा है। इस संबंध में पुलिस ने केंद्रीय रेलवे यात्री संघ के अध्यक्ष विष्णु खेतान से संपर्क करने के उपरांत मांगन को चेन्नई रेलवे स्टेशन से बरामद किया। उसने पूछताछ में पुलिस को बताया कि वो चेन्नई कमाने के लिए अपने घर से बिना किसी को बताए चला आया था, किसी ने उसका अपहरण नहीं किया था। पुलिस ने कांड में अनुसंधान व मांगन के सकुशल बरामदगी में केंद्रीय रेलवे यात्री संघ के अध्यक्ष विष्णु खेतान के योगदान की सराहना की।
दर्ज कौशल्या देवी पति बेचन मंडल, अफजलपुर, थाना सनोखर, जिला bhagalpur का कहना था कि हमारे बेटा को रवि कुमार, तुरिया देवी एवं अन्य लोग अपने सब बेटी ससुराल लाए हैं और यहाँ से इनको मारने के नियत से, जान मारने के नियत से उसको हत्या करके फेंक दिए हैं।
परंतु अनुसंधान के क्रम में यह पाया गया कि वह लड़का जो मगन मगन कुमार मंडल है वह हुजूरनगर पीरपैती आया, लेकिन यहाँ से खाना वाना खाने के बाद यहाँ से चला गया लक्ष्मी नगर लक्ष्मी नगर रेलवे स्टेशन पर और वहाँ से वो चेन्नई का ट्रेन पकड़ के सीधा चेन्नई की तरफ जाने लगा। तो हम लोग को एक नंबर प्राप्त हुआ और उस नंबर को हम लोग ट्रैक किए तो केंद्रीय रेलवे यात्री संघ के संस्थापक श्री विष्णु खेतान के भी सहयोग लिए हम लोग और उनके सहयोग से हम लोग उसको चेन्नई में बरामद किए। चेन्नई में बरामद करने के उपरांत फिर हम लोग अपने यहाँ से फोर्स भेजे और उसको वहाँ से रिकवर करा कर अपने पीरपैती लाए। इस कार्य के लिए केंद्रीय यात्री केंद्रीय रेलवे यात्री संघ के संस्थापक श्री विष्णु खेतान का काफ़ी प्रयास सराहनीय रहा और इसके लिए वो बधाई के पात्र हैं। और बीच बीच में जब हम लोगों को खबर मिलती थी, अफवाह फैलता था कि यहाँ पर एक लाश मिली है, तो हम लोग उसको चेक कराते थे, लेकिन वो लड़का नहीं पाया गया। इस गांव में विक्रमशिला में घूम रहा है या वहाँ घूम रहा है बताया गया, तो हम लोग वहाँ चेक कराए, लेकिन रियल बात यह थी कि इसका मन घुमा और चल दिया चेन्नई की तरफ, क्योंकि उसके वहाँ पर उसके मामा का दामाद का बेटा रहता है और उसी के यहाँ वो जा रहा था।